हाय दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Sampat Sanadhya. दोस्तों, आज हम बात करेंगे अपनी भाषा से लेकर, अपनी भाषा को अपन चेंज करके कैसे लोगों को अपने में वश में कर सकते हैं, कैसे उनको अपना काम करवा सकते हैं। दोस्तों, आज मैं आपसे यही बात करूंगा। दोस्तों, मेरे पास ऐसा कोई मंत्र नहीं है जो मैं आपको btaunga कि उस मंत्र को आप याद करके लोगों के ऊपर प्रयोग करो, उनको वश में कर दो। नहीं दोस्तों, ऐसी बात नहीं है। मैं आपको कुछ ऐसे ट्रिक्स btaunga कि कैसे उन ट्रिक्स को प्रयोग करके अपनी भाषा को मधुर वाणी में प्रयोग कर सकते हो, कैसे अपने वाणी को मीठी कर सकते हो और उस मीठी वाणी से लोग आपके दीवाने हो सकते हैं। दोस्तों, आपको पता है दोस्तों, लोग हमेशा उनकी वाणी को याद रखते हैं, बुरे शब्दों को कभी याद नहीं रखते। दोस्तों, भगवान ने सबको एक जीवन दी, लेकिन कोई अच्छा बोलता है, कोई कड़वा बोलता है। तो क्यों ना अपने जीवन में ऐसी मिठास पैदा करें, ऐसी वाक्य अपने जीवन में ऐसे बोले लोगों को जो उनके कानों में मिश्री बोले। दोस्तों, आज वही बातें मैं आपको बताने जा रहा हूं। दोस्तों, लोग बात करते हैं, जब किसी की गहरी दोस्ती होती है तो लोग कहते हैं यार हमारा तो याराना है, हम ऐसी भाषा बोलते हैं। लेकिन दोस्तों, याराना में ऐसी शब्दावली किस काम की जिसमें शालीनता ना हो, जिसमें मधुरता ना हो दोस्तों, तो ऐसी याराना किस काम की। दोस्तों, मेरा पर्सनल व्यक्तिगत राय है कि व्यक्ति की पर्सनालिटी में चेहरे की भूमिका सिर्फ दस परसेंट होती है दोस्तों, और भाषा की, मैं मानता हूं भाषा की भूमिका नब्बे परसेंट होती है। लोग उसकी भाषा से जानते हैं, लोग उसकी शैली से याद करते हैं, ना कि उसके चेहरे से कि क्या उसका व्यवहार था, क्या उसका व्यक्तित्व था। दोस्तों, रामायण तो आप सबने देखी होगी दोस्तों। उस रामायण में पता राम कैसी भाषा बोलते थे। राम बोलते थे तो लोगों के कानों में मिश्री डलती थी, और वही उसके उलट रावण, रावण कैसे बोलता, रावण जब बोलता था तो लोगों के कानों में जहर घोलता था। तो दोस्तों, अपनी वाणी में मिठास लाइए। उन्हीं राम ने अपनी वाणी से शत्रु को मित्र बना लिया दोस्तों, और उसी वाणी ने, रावण की वाणी, कड़वाट वाणी ने अपने भाई को भी शत्रु बना दिया दोस्तों। तो यही तो वाणी का खेल है मित्रों, कि कैसे अपने वाणी को कंट्रोल करें, एक अच्छी भाषा बोलें। वही आज मैं आपको टिप्स बताने जा रहा हूं। आप किसी होटल रेस्टोरेंट में जाते हैं, कोई छोटा बच्चे होते हैं आपसे छोटी उम्र में, आपके, आप क्या कहते हो, ए भाई, ए भैया इधर आना। क्यों भैया? आप उसकी जगह ये नहीं बोल सकते हो, ओ भैया इधर आना।
थोड़ा सा ही तो अपनी भाषा की शैली में अंतर है। जब आप उनको ये बोलोगे ना, ओ भैया इधर आना, तो जो वो आपके जो वर्ड है उनके कानों में पड़ेंगे ना तो मिश्री खोलेंगे। वो आपके प्रति सम्मान और आदर की भावना देखेंगे। कुछ नहीं करना है आपको, ए भैया की जगह ओ भैया बोलना है। तो यही तो भाषा शैली के अंतर है। इसी को आपको सीखना है और इसी को आपको सीख के और एक अच्छा व्यक्तित्व आप बना सकते हो। मैं आपको ऐसे ट्रिक्स बताने जा रहा हूं। फर्स्ट, आपको कुछ नहीं करना है, तुम और तू की जगह सिर्फ आपको आपका प्रयोग करना है। करना क्या है दोस्तों, तू इधर आ, आप इधर आओ, तुम इधर आओ, आप इधर आओ, बस एक ही तो वर्ड का चेंज करना है दोस्तों। और उस एक वर्ड के चेंज करने में कितना अंतर आ जाता है दोस्तों, कितना अंतर आ जाता है। और दूसरा, आप हर एक व्यक्ति के आगे जी लगाना सीखिए दोस्तों। आप राकेश, श्याम, रा, राम कुछ भी बोलते हो, आगे जी तो लगाना है दोस्तों। उस जी से कितना अंतर पड़ता है दोस्तों, आपका व्यक्तित्व का लोगों के सामने कितना अंतर पड़ता है दोस्तों, ये आपको पता है जी से। तो आप जब भी कुछ भी नाम लिखें या जब भी बोले तो सिर्फ जी लगा दीजिए उसके पीछे। उस जी से आपके व्यक्तित्व का इतना प्रभाव पड़ेगा, लोग आपको याद रखेंगे, आपकी बात को मना नहीं कर पाएंगे। आप जब कभी उनको बात बोलोगे तो वो उनको अपने मन में लगेगा यार बहुत ही अच्छे बोलते हैं, जी सर हम आपका ये काम करें। बस इतना था तो करना है। और बात, लोगों को पीठ पीछे भी इज्जत दो। आप उनको सामने उनको राकेश जी, श्याम जी कुछ भी बोलते हो, जब पीठ पीछे दूसरों से बात करते हो तो क्या कहते हो, अरे यार राकेश वो कह रहा था। और जब सामने, अरे यार राकेश जी आप कह रहे थे। अरे तो जब आप किसी दोस्त के सामने उस, उस पर्सन की आप बात कर रहे हो तो उनको भी तो इज्जत दो, यार राकेश जी वो कह रहे थे। बस करना क्या है, वही तो इज्जत देनी है। तो वो दोस्त जब कभी लगेगा यार नहीं यार आज मैं, मेरे सामने भी कई कभी ये बात करेंगे तो मुझे भी जी करके बात करेंगे। तो दोस्तों को, किसी को भी अनजान व्यक्ति को दूसरों को पीठ पीछे भी इज्जत देना सीखो दोस्त, उससे आपकी भाषा शैली इंप्रूव होगी और आप लोगों के बीच में अपनी जगह बना पाओगे। नेक्स्ट, अपनी भाषा में कभी गाली का प्रयोग नहीं करो दोस्त। अपनी शब्दावली ऐसी रखें, मीठी शब्दावली रखें, अपनी भाषा में गाली गलौज कभी न लाएं। लोग लड़ाई भूल जाते हैं दोस्तों, लेकिन जो गाली के जो वर्ड पढ़ते, पढ़ते हैं ना, वो सीधे दिल पे वार करते हैं, सीधे दिल पे। इसलिए अपने वाणी में कभी भी अगर आपको अपने लोगों के बीच में लोकप्रिय होना है, अपने लोगों से अपनी बात मनवानी है प्रेम से और भाषा शैली में चेंज करके, तो कभी गाली का प्रयोग न करें दोस्तों। नेक्स्ट, अनजान व्यक्ति से बात करते हुए उनसे ऐसे बात करें, सर निवेदन है सर, मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ। एक आप और एक निवेदन करके आप उनसे बात करें तो वो आपकी फर्स्ट बात जल्दी सुनेंगे और आपकी बात से प्रभावित होंगे कि यार नहीं यार अच्छी बात करें। नेक्स्ट, किसी की निंदा ना करें दोस्तों। आप किसी की पीठ पीछे निंदा ना करें। आप जब भी निंदा करेंगे ना तो लोग आपके बारे में ये सोचेंगे यार कुछ नहीं है तो बुराइयां करता फिरता है। उनको लगता है कि यार आज उन पर्सन के हमारे सामने बुराई कर रहा है तो कल किसी और के सामने हमारी भी बुराई करेगा। इसीलिए अपनी भाषा शैली में किसी की भी बुराई ना करें, उल्टा हमेशा उनकी अच्छाई की प्रशंसा करें। उन्होंने हमेशा उनका अच्छे कामों के प्रशंसा करें दोस्तों, तो उनको लगेगा कि नहीं यार आदमी अच्छा है, उसकी भाषा शैली अच्छी है, व्यक्तित्व अच्छा है। तो ये हमेशा नोट करें। नेक्स्ट, बिना सत्य जाने किसी को बदनाम ना करें, किसी की अफवाह ना उड़ाए। जब आपको पूरा सत्य पता नहीं है किसी के बारे में तो लोगों की सुनाई सुनाई बातों को लेके दूसरों को बदनाम ना करें दोस्तों। अगर आप इसे बदनाम करेंगे तो आप ही लोगों के बीच में अपनी गलत छवि बनाएंगे दोस्तों। नेक्स्ट, किसी की चुगली न करें दोस्तों, चापलूसी न करें, अपनों को सीधा स्ट्रेट बोले। इससे भी आपकी भाषा शैली इंप्रूव होगी और लोग आपको पहचानने लगेंगे, लोग आपकी बातों को मानने लगेंगे। और लास्ट, कभी भी जितना हो सके दोस्तों असत्य न बोले, हमेशा अधिकतर 90% सत्य बोलने की कोशिश करें। अपनी भाषा में सत्यता की बात लाए तो लोगों को लगेगा कि नहीं यार अच्छी बात बोल रहे हैं। इसी के साथ दोस्तों ऐसे ऐसे ट्रिक्स आप अपने जीवन में लाइए और अपनी भाषा को इम्प्रूव करिए और लोगों के बीच में लोकप्रिय होइए। इसी के साथ आज यही दोस्तों, नमस्कार।